कि अज़ा को परचार मन गई गुमने खाइम लिख लिया नहीं उसी ने सारा काम बिगाना है वुपिंदर जी ओ दिपंदर जी ने अपनी मनमानी करी अपने प्रत्याशी को चिताने के लिए अजाद दूसरों को खड़ा किया उन्होंने आज जिसके लिए खड़ा खोड़ा उसी खड़े में आज खुद किर गए हो जितनी मैं ने दिपंदर सिंग उड़ा और बाइब उपंदर सिंग उड़ा ने की है इतनी मैं ने क्यों नहीं कि वो दस दिन सुनाव से दूर क्यों थी उड़ा साफ बिलकु गलत ते अंबाला सिटी में तो मनाने आ रहे हैं बठा तरह से हर्याना में कॉंग्रिस की करारी शिकस्त हुई है तमाम नेता ये सवाल उठा रहे है कि आकर क्या कुमारी शैलजा और गुपिंदर सिंगुड़ा के बीच की जो टकराव थे उसका खामियाजा सत्ता से बेदखल होकर कॉंग्रिस पार्टी ने चुकाया है दस साल से तो बनवास में थे ही पांच साल ये उमीद थी कि आप लोग जीत कर आएंगे आप खुद उमिद्वार थे क्या लगता है ये इतनी बड़ी हार की वज़ग क्या रही है नहीं हम जीत रहे थे फिर पार्टी का नुरूनी कले और पोलराइजेशन की वज़े से हम तैई सो व बन रहा है तुम जाओ बाल मी क्यों कह दिया कभजा हो जाएगा कांगर्स में तुम अगर जाओगे तुमारी एबी काटागी भी बनेगी तो सब तरह के तकंडे अपनाए हुद तो ये कहीं ने कहीं कांग्रेस के लीडर्शिप पर भी सवाल है ना लीडर्शिप ने एक त और कोई ऐसी डिसकासी नहीं होता था वनवे ट्रैफिक थी और उसमें जो सही बात है वो सामने आ नहीं पाई और क्या जो श्रैलजा जी की नाराजगी रही 15 दिन तक पचार नहीं किया सबसे बड़ा नुकसान सबसे बड़ा नुकसान तो यहां और भी कई लोग हैं उनसे सब लोग देख रहे हैं कि एक ही गैंग जो मैं तो गैंग बोलूँगा बीडी गैंग का नाम दिये हमने यह खड़े हुए कि बुपिंदर जी और अपनी मनमानी करी अपने प्रत्याशी को चिताने के लिए अजाद दूसरों को खड़ा किया उन्होंने आज जिसके लिए खोदा आज उसी खड़े में खुद गिर गए हो यह सारी पूरी हराना की जंता बच्चा बच्चा यह बात बोल रहा है और किस तरीके से उन्होंने कांग्रेस के प्रत्याशी के सामने ही अजाद प्रत्याशी खड़े करे और कोशिश करी कि कही ना कहीं मैं 40 42 सीटों पर ल साट प्लस आएगा जुक्त सबको लग रहा था कि साट प्लस आएगा लेकिन जेश गेंटर की फूर अन्होंने यह गेम रजी आज उसी श्रहंतर का सब जग जाहिर हो गया सब ने देखा कि कैसे हूँ सब लोग देख रहे हैं ऐसा होना नहीं था सबको लग रहा है कि साट पईटने लेकिन जहांजाद उमीद्वार बागी उमीद्वार खड़े करें उन्होंने स्वेंखें करें कहीं जगह घर मैं अब हमाला चावनी की बात करूं ना चा आता हूं आकि अपिंदर जी अमाला सिटी में आते हैं दोगों पठा के जाते हैं और अमाला चप्ट अग्टे स्वाली में रहते हैं, वहां से कॉंग्रश के प्रत्याशि जीदि कि टिकेट बेटी से अजाद अमीदवार की लच्पया बेटी का यही चे नीच्ट है ??? दोनों धोनों पाधर भी रहते हैं निर्मक सिंग जी उनको पटका पालते हैं, कॉंग्रेस का और कहते हैं, जाके अजाद उमीदवार की सीटी मारू बजार में उनका जो सिंबल सीटी था, तो ये जग जाहिए रहे किसे छुपा दी है, जो सोचा था, जो मंशा दी उनकी दिपिंदर उड़ा जी की और बुबि इनके गेंज वहां खड़ा किया और इससे पांटे को नुक्सान है, ये जो कहा जा रहा है कि शैलजा जी की भी नाराजगी जो थी, उस वज़े से भी नुक्सान हुआ, जो शैलजा जी बहुत बड़ी लीडर है, बहुत बड़ा दलीत का चेहरे हैं, तो उनको कहीं ना कही है, टिक्टों के अगर उनकी सलाह लेकर टिकट बटवारा होता, तो आज जो नतीजे हैं, नतीजे ऐसा ना होता, जो हम सोच रहे थे, पूरा हर्याना जो सोच रहा था कि 60, 65, 67 सीटों पर खड़े हैं, तो आज हम कहीं ना कहीं अपनी सरकार बहुमत से बना हैं, लीडर्श किया है, और लीडर्शिप ने क्या किया है, वो चुप रहे के तमाशा देखती रही, आइधिंक, बिल्कुल, गलत है, उड़ा साब के उसमें खेलते रहे, बाबरिया हातों में खेलते रहे, उड़ा साब के, क्या राहुल गांधी तक ही मैसेज नहीं पहुँच पाया, बी कॉंग्रेस का भविश्य क्या दिखता है? वो हुड़ा परिवार की तरफ दी गई, कुमारी शैल्दा की उपेक्षा एक बड़ा कारण रही इस चुनाव को हारने में. अखिर क्या हुआ, तो यह बताईए कि भुपिंदर सिंगुटा तो जीत गए, लेकिन क्या वज़ा रही कि चुनाव जो है नहीं जीत पाई, सरकार नहीं बन पाई? आप लोग तो बहुत देर से आ, इंतजार कर रहे थे कि, हम सरकार बनेगी, लेकिन पता नहीं क्या वाब है, शैल्जा, कुमारी शैल्जा कह रही है कि मुझे मौका नहीं दिया गया, इसका नहीं कोई बात रही है, और भी, और भी कार करता है, यहां पर आप देखिए, नराश होंगे थोड़ा सा सरकार कॉंग्रेस की नहीं आ पाई, नरास्ते हैं, जी क्या करें, यह दिन ताहां हो रहे हैं, लोग निकल कर भी जाना शुरू कर दिये हैं, वहां जा रहे हैं, जी कोट्ड़ाजी के कर दिये हैं, ना जी, उसका वो नहीं है, कि यह मारा बतरा, बतरा हूँ, उसके लिए जा रहे हैं, उसके लिए जा रहे हैं, अब कोई उम्मीद लग रही है कि सरकार बनेगी अभी, क्या कह सकते हैं, तो कुछ नहीं कह सकते हैं, तमाम और भी लोग यहां मौजूद हैं, उनसे भी बात करते हैं, जाहिर तोर पर मायूसी होगी, आदमपूर का किला हमने 56 साल के बाद में तोड़ा है, वहां किल्दीव विशनोई के लड़के को बवे विशनोई को हमने 1400 वोट्टों से रहा दिया है, तो वहां क्या है अब दुबारा कांटिंग करवा रहे हैं, वो दुबारा कांटिंग में भी आ रहेंगे कोई दिकत है और फते करेंगे किला और दस साल से हम कितनी सीटे अभी लग रहा है हम पचास पलस चीट लेगा जाए यह बताइए कि कुमारी शालजा बिल्ली में इंटर्व्यू दे रही थी उन्होंने कहा कि मुझे पूरा मौका नहीं दिया गया चुनाओं की कमान समाने उनकी नाराज कना चाहिए था कम किया कम किया कशी आख कर आप कर लोक लोग दे देखे तमाम समर्थक जो पहुचे थे पार्टी कार्याले में अब मिना बात किये यहांसे जाते वे नजर आ रहे हैं यह तमाम जो समर्थक है फिलाल यहांसे जाते वे नजर आ रहे हैं लेकिन मैं आपको बता दूँ कि अग्र मावर बता को चुकि चल रही है, ऐसे में लोग चाहते हैं कि क्या लगता है अभी सीटें बढ़ेंगी कॉंगरेस की क्या अभी कांटिंग तो लगा तार चल रही है मैं दिखाते क्योंकि कि इतनी देर क conscious जीत रहे उनको क्यूं निख रहे और 22 सीट जीत रहे उनको दिखाते क्यों नी दिखाना चाहिए नहीं दिखाना चाहिए चुनाव आयोक पर सवाल है यहां तमाम सारे लोग मौझूद थे कही न कई थोड़ी सी चेहरे पर मायूसी जरूर नजर आई नतीजों के बाद पात साल की सारी करी कराई में नतीजों के खतम होगी चुनावाए उन्हें अब इताइक को चलीदे का रहे एक बिशीट की बड़ देन देखा रहे सब खतम होगी है आपके चेहरे पर दुख भी नजर आ रहा है थोड़ा नहीं बोश्यत पाट्रन हो रहा है किसानों को बहुत उम्मीद थी किसान जो है बैटे वे थे कि उनकी मांगे पूल रहे कल जीरी करीदी तो क्या रहे हैं अच्छा एक सीज बताइए आप इतने अनुभवी हैं कुमारी शैलजा दलित चेहरा है वो लगातार दिल्ली में बैटकर आज इंटर्व्यू दे रहे उनका ये कहना है कि उनको मौका पूरा नहीं दिया गया और वो प्रचाव क्या दलितों की भी प्रचार करें यह मारसाद दलीत हमारा कांगे यह रिजन है क्यों माईजाब दलीत चल रहा है और कुमारी शैलजा रूष्ट होगे बैठी ये गर पे तुछा संदेश क्या जाएगा गलत संदेश आए अगेला उड़ा एक के करेगा एक बाबु बेटा दो रहेगे कोर तो कोड़ा लीटर ना बचया रंदीफ है आपने लड़कें चितान मला गया रहा है और वह किज्जाव है उद्ये बाहने पर चार वह भी आ रहे गया वह दो चर्चे का जबार गया अपनी शीट छोड़ गया बाइसाब सारा सारा सिस्टम बगार दे कुमारी सल जाने बच्छा बढ़ी आओर था जितने भी जिते हैं बच्छा बाइसाव दनबल का कूप परियोग है खूप यहां दकाशा ही हो रही है बहुत सारी नाराजगी और बहुत सारे सवाल लोगों के चुनाव आयुक से भी हैं और भी तमाम यहां समर्थक जो कॉंग्रेस पार्टी अमित गरेवाल नाम भाई समचाना गाम है और कोई देश में मनो ना मनो जो यो सेस्टम मशिन ना अड़ा चाल रहना इब नू कह देंगे का आरगे तम मशिन नाम कोट बताओं हैं लेकिन आप मीडिया आले हो पूरे रियनेम गुम्मे हो आप नहीं वे रहा है इनकी बोट किताओं हैं राम जाने बाई मशिन ना मगडबड हो है को मनों से मत मनों लोग नू कह देंगे आर गया जया तब मशिन ना की रोड़ बताओं हैं आप मीडिया आले हो आपने भी गुम्म को पूरे रियनेम देखे हैं इनकी किताब बोट थी यह नहीं किता पागी एक दन प आंगे कुमारी शेलजागी को क्या कोई असर पढ़ा क्योंकि वह दिली में अज इंटर्व्यू लगातार देने करें मुझे नहीं दिया गया और वह नाराज होगए थी बीच बार पढ़ गया साराइं पढ़ गया और ऑलित वोट नाराज हो गए इसको ना दलीट पलित य पिछली बार दिपेंदर आ रहा है था नहीं है जीत की बहुत बड़ी बात है नहीं तो उसको और आने में लगे रहे नहीं है वो उसके पास मतलब पैसे सब कुछ पूग दिया सुने अपनी जान जकते हो गदी ठीक है पर उसकी चली नी तनी वो तो लोग मांगे बड़ी आदे उन अजयता दी ठीक है यो दार अरुविन जर्मादा रोत तक मां के करें भाई ने उड़ जाकन मतलब कर दिया ये कर दिया माहा जो अभी कुछ भी है उसने यह सेट कर रहे हैं और ये बढ़ियां वह वो कर रही हैं यह बताईए कि अभी तो नाराजगी जो थी जो थी चुनाओं के पहले थी लेकिन अब मायूसी जाहर तोर पर दिखाई देरी क्या वज़ा मानते हैं हार के पीछे क्या बज़ा ब तो तो यह कहा जा रहे कि सर्व समाज वोट नहीं दे पाया जाटों पर जादा फोकस रह गया लेकिन कई जातियां जो पिछडी जातियां थी वो शांती से बैठी रही यह उनों सर यह बताईए कि हुड़ा जी को सीम बनने का सपना सब के बहुत लोगों का था जो यहां मौजूत है अब आप आगे का क्या सोच रहे हैं आप लोग कैसे राजनीती को देखते हैं यह देखा जी माईद है सारी आसा हैं तूट गी है ठीक हम तो बहुत ज़्यादा उमिद मान रहे दे पचास पजबन सीट तो हम मान रहे दे यह दांदली करी गई मारे साथ आठ साथ राउंड कटने के बाद ना कुछ सीट को रोक गया है जहां भी जेपी आगे दिखाए गई ना वहीं सीट रोक दी गई है ठीक है परसासन को भी अपनी के तरफ खेचना था ताना साही राज कर रहे हैं ऐसे नहीं चलेगा यह पता ही है क्योंकि यह बार-बार बात उट रही है क्या कुमारी शहलजा की नाराजगी से दलित वोटर्स जो हैं वो कॉंग्रेस से दूर हुए कुमारी शहलजा करी मुझे मुझे मौका पूरा दिया ही नहीं गया चुनाओं में और कुमारी शहलजा का ऐसा नहीं हुए है तो वो हमारी है हमारे खुन है आप समबाचा थी आर्द का भाइचा रहा है सब्सक्राइब जो ना उतार सब्सक्राइब करती है मेडिया करती है मन में भी तो कुछ रहा होगा हमने तो मुव पिर अखा नहीं हो गार एंटर्व्य दे रही है बार-बार कह रही है आपकी एक बड़ी नेता बोल रही है तो उनकी बात नहीं सुनी जाएगी उनकी सुनी जागी यह बताईए कि जब तक आज सुबह से पूरा महौल बनाता और जाहिर तो पर कहीं न कहीं था या तो वुपंदर सिंग उड़ा या दिपेंदर सिंग उड़ा ने यात्राय निका कि जब वह एक पार्टी के अपने अपको चेरा गोशित करना चारी हैं तो उसका कोई फर्ज नहीं था क्या महनेत करने के लिए पार्टी के साथ उन्होंने विश्वास घात किया आप मांने किया है क्यों नहीं किया है और यह बीजेपी वालों ने भी लोक तंतर की है कि सीट में ले थी तो वो सीटे गई कहां कहां गया आप लोगों का सर्वे कहां गया नेशनल चैनलों का सर्वे जो नायव सिंग सेणी ने कल बयान दिया भाई ने बताया कि सब कुछ सैट है हमें किसी की जरूरत नहीं है एक सीम होते हुए ऐसा बयान और वो भी काउंटिंग से एक दिन पहले उनके पास स्याम दाम दंडवेज सब कुछ अपनाया और कोंगरेस को सत्ता से बाहर करने उन्होंने सत्ता का गमंड है और वो एक दिन जरूर तो तूटेगा बिलकुल दूरूपयोग सत्ता का दूरूपयोग किया है और अब ही आप देख रहे हो ऐसी इसका तो साब साब मतलब है कि बीजेपी ने शाम दाम दंडवेड़ अपना गे और उन शीटों को अपनी तरफ किया और सेंटर का पूरा फोकस ऐसे सत्ता चलती है ये लोकतंतर की अत्या है ये बारत का भविश्या है खतम हो जाएगा एक दिन बारत आइसे ही चला तो ऑ Days बावरें बता ओ रहा है और सहल्दा सुनियागा पास बैक है सरकार बनेगी तब या दावेधार बनेगी ह हम नहीं सरकार बनती नहीं वह दावेधार बन के बिटियों कोई बात है यह कोई बात है या अलैक्शन उमाने घूमो कुमारी शेलजा के चुनाओं प्रशारों में ना आने को लेकर बहुत सारे सवाल जो हैं लोगों के मन में हैं लेकिन जाहिर तौर पर अब यहां से जो कारे करता है वो मायूस जरूर है जाते वे नजर आ रहे हैं उनको लग रहा है कि जो मैनत लंबे समय तक की थी वो कहीं न को प्रफल नहीं निकला लेकिन तो वहां इंटर्यू दे रही है दिली में कह रही है कि मुझे पूरा मौका नहीं दिया गया और उनकी नाराजगी नजर भी आई कई बार वो मिलकर आती थी जन्द बार सच्ची शपाई देश के अंदर वही है कांगर्शिस की सच्छी शपाई तो हैं लेकिन दलितों ने वोट नहीं दिया ऐसा अंकलन लगाया जा रहा है सब्सक्राइब क्वाट जी है और बोट जी हिंदली सानी शीबात हैं कुछ परसेंट जी है कुछ ना जी हूँ अगर शेल जा और जादा आकरामा को कर परचार करती जादा परचार करती तो और जादा उसका फायदा मिलता परटी को मैं कुछ ने मिलता उसके प्रतिशत की जो बार जानकारी है वोटों की गिंती की जानकारी है वो जल्दी से जल्दी दे जादा से जादा अपडेट करें और कुछ जगहों पर इस तरह की बातें जो है कॉंग्रेस कारेकरताओं को पता लगी जहां पर वोटों की गिंती जो है वो बीच बीच में रोक दी गई लेकिन अब इन सब के बीच में बहुत सारे सवाल है और कॉंग्रेस के कारकरताओं की मायूसी भी है क्योंकि दस साल सत्ता से बाहर रहने के बाद कॉंग्रेस को उम्मीद थी कि इस बार तमाम मुद्दे जिसमें अगनिवीर हो चाहे बेरोजगारी हो चाहे किसा काम जो कारकरता है वो फिलाल कहीने कहीं मायूस होकर अपने घरों की ओर गए है कुछ काउंटिंग सेंटर्स की ओर गए है लेकिन चुकि अभी मत गढ़ना जारी है काउंटिंग जारी है ऐसे में उनकी उम्मीदे भी कायम है और अगर कुछ बदलाव होता है तो जाहिर तो पर कांग्रेस के कारकरता या भुपिंदर सिंग हुड़ा के साथ जुड़ेवे लोग फिर से यहां पर सडकों पर कार्याले में जगां जगां पर जश्मनाते वे जरूर नजर आएंगे